हेलो स्टूडेंट्स, आप सबका अपने चैनल पर हार्दिक स्वागत है। कई सारे स्टूडेंट्स की रिक्वेस्ट पर आज से हम कक्षा 9 हिंदी विषय की जो आपकी प्रथम पुस्तक है kshitij, उसके प्रश्नों की सीरीज लेकर आ रहे हैं, जिसमें हम पाठ्य पुस्तक के सभी प्रश्नों को सॉल्व करेंगे। उसी कड़ी में आज हमारा पहला चैप्टर है दो बैलों की कथा, उसके पाठ्य पुस्तक के प्रश्नों को हम सॉल्व करेंगे। तो उम्मीद करता हूँ आप सभी लोगों का प्यार इसी तरह बना रहेगा। तो ज़्यादा से ज़्यादा अपने मित्रों को शेयर करें और अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करें। तो चलिए हम शुरू करते हैं। देखें, पहला प्रश्न दिया गया है आपके सामने, कांजी हौस में कैद पशुओं की हाजिरी क्यों ली जाती होगी? यानी जहाँ पर पशु क्या होते थे, पशु एक जगह बंधे होते थे या पशुओं को रखा जाता था, उस काजी हौस में पशुओं की हाजिरी क्यों ली जाती होगी, इसका हमें कारण बताना है। तो कांजी हौस एक प्रकार से पशुओं की क्या थी, जेल थी। उसमें ऐसे आवारा पशु कैद होते थे जो दूसरे के खेतों में घुसकर फसलें नष्ट करते थे। अतः कांजी हौस के मालिक का यह दायित्व होता था कि वह उन्हें जेल में सुरक्षित रखे तथा भागने न दे। इसी कारण उस पशुओं की गिनती हेतु, उनका ख्याल रखने हेतु क्या किया जाता था, काजी हौस में पशुओं की, पशुओं की रोज हाजिरी ली जाती होगी। ठीक है, इसका कारण यही था। अगला क्वेश्चन है, छोटी बच्ची को बैलों के प्रति प्रेम क्यों उमड़ आया, इसका हमें कारण बताना है। तो इसका आंसर हो जाएगा कि छोटी बच्ची की माँ मर चुकी थी और सौतेली माँ उसे क्या करती थी, मारती रहती थी। उधर बैलों की भी यही स्थिति थी। गया उन्हें पूरे दिन खेतों में जोतता, मारता पीटता और शाम को सूखा भूसा डाल देता। छोटी बच्ची यह महसूस कर रही थी कि उसकी स्थिति और बैलों की स्थिति क्या है, एक जैसी है। यानी जैसा व्यवहार उस छोटी बच्ची के साथ उसकी सौतेली माँ कर रही थी, ठीक वैसा व्यवहार जो गया नाम का व्यक्ति था वो उन बैलों के साथ करता था। इसी कारण उस छोटी बच्ची को एहसास हुआ कि जैसी स्थिति उसकी है वैसी की वैसी स्थिति बैलों की है। इसी कारण उन दोनों के प्रति अन्याय की स्थिति एक समान थी। इसी अन्याय को देखकर बैलों के प्रति उस बच्ची का प्रेम उमड़ गया। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, कहानी में बैलों के माध्यम से कौन-कौन से नीति विषयक मूल्य उभर कर आए हैं? यानी जो कहानी में बैल है उनके माध्यम से ऐसी कौन-कौन सी नीति विषयक मूल्य जो हमारे जीवन में भी लागू होते हैं वो उभर कर हमारे सामने आए हैं। तो देखें, पहला है सरल सीधा और अत्यधिक सहनशील होना क्या है, पाप है। कि अगर आप हद से ज़्यादा सरल सीधे और सहनशील होंगे तो निश्चित रूप से वो क्या है, पाप है। यानी जो क्रूर नस्ल के जो लोग हैं वो निश्चित रूप से आपका क्या करेंगे, दुरुपयोग करेंगे। बहुत सीधे इंसान को मूर्ख या गधा कहा जाता है, इसीलिए मनुष्य को अपने अधिकारों के प्रति संघर्ष करना चाहिए। ऐसा नहीं है कि किसी के कहने पर आप सब कुछ कर दे, वो जैसा कहे वैसा आप कहे करें, तो ऐसा बिल्कुल आपके स्वाभिमान के विपरीत है। दूसरा है, आज़ादी बहुत बड़ा मूल्य है, इसे पाने के लिए मनुष्य को बड़े से बड़ा कष्ट उठाने को तैयार रहना चाहिए। ठीक है, आज़ादी मानवता का क्या है, एक मूलभूत अधिकार है। अतः अगर आप आज़ाद नहीं है तो फिर उस आज़ादी को पाने के लिए आपको बड़े से बड़ा कष्ट लेने में भी किसी भी प्रकार की हिचकिचाहट अथवा संकोच नहीं करना चाहिए। समाज में सुखी संपन्न लोगों को भी आज़ादी की लड़ाई में योगदान देना चाहिए। ऐसा नहीं है कि केवल जो दुखी लोग हैं या जो पराधीन है उन्हीं लोगों को आज़ादी की लड़ाई में भाग देना चाहिए, बल्कि जो सुखी संपन्न लोग हैं उनको भी आज़ादी की लड़ाई में भाग देना चाहिए। अगला प्रश्न है, प्रस्तुत कहानी में प्रेमचंद ने गधे की किन स्वभावगत विशेषताओं के आधार पर उसके प्रति रूढ़ अर्थ मूर्ख प्रयोग न करके किस नए अर्थ की ओर संकेत किया है? यानी इस कहानी में जो प्रेमचंद इसके जो लेखक है उन्होंने गधे के लिए मूर्ख शब्द का प्रयोग न करके उसके लिए किसी अन्य अर्थ का प्रयोग किया है या किसी अन्य अर्थ में उसकी ओर संकेत किया है, वो क्या है उसका अब हमें बताना है। तो गधा सबसे बुद्धिहीन प्राणी माना जाता है। यदि किसी गधे को मूर्ख कहना चाहते हैं तो हम उसे गधा कह देते हैं। गधा मूर्ख के अर्थ में क्या हो गया, रूढ़ शब्द हो गया। परंतु लेखक ने इसे सही नहीं माना, क्योंकि गधा अपने सीधेपन और सहनशीलता से किसी को हानि नहीं पहुंचाता है। गाय, कुत्ता, बैल जैसे जानवर कभी-कभी क्रोध कर देते हैं, पर गधा ऐसा कभी भी नहीं करता। गुणों के विषयों में वह ऋषियों मुनियों से कम नहीं है। ठीक है, चलिए अगला है, किन घटनाओं से पता चलता है कि हीरा और मोती में गहरी दोस्ती थी? यानी इस अध्याय को पढ़ने से हमें ऐसी कौन-कौन सी घटनाओं से मालूम पड़ता है कि हीरा और मोती में काफी गहरी दोस्ती थी। तो देखें, पहली घटना क्या थी कि दोनों एक साथ गाड़ी में जोते जाते थे तो यह कोशिश करते थे कि गाड़ी का अधिक भार दूसरे साथी के कंधे पर न आकर उसके अपने कंधे पर आए। यानी जब भी उन दोनों बैलों को गाड़ी पर जोता जाता था तो दोनों बैल अपने आप में यही कोशिश करते थे कि ज़्यादा से ज़्यादा भार वो अपने कंधों पर ले। इससे उनकी दोस्ती का क्या पता चलता है कि उनके बीच में गहरी दोस्ती थी। दूसरी घटना क्या थी, गया ने हीरा के नाक पर डंडा मारा तो मोती से सहा न गया, वह हल, रस्सी, जुआ, जोत सब लेकर भाग पड़ा, उससे हीरा का कष्ट देखा न गया। ये दूसरी घटना थी। तीसरी, जब मटर के खेत में मटर खाकर दोनों मस्त हो रहे थे तो वे सिंग मिलाकर एक दूसरे को ठेलने लगे। अचानक मोती को लगा कि हीरा क्रोध में आ गया है तो वह पीछे हट गया। उसने दोस्ती को दुश्मनी में बदलने से क्या कर लिया, रोक लिया। चौथी घटना क्या थी, जब उनके सामने विशालकाय सांड आ खड़ा हुआ तो उन्होंने योजना पूर्वक एक दूसरे का साथ देते हुए उसका क्या किया, मुकाबला किया। सांड एक पर चोट करता तो दूसरा उसकी देह में अपने नुकीले छिंग सुबा देता। आखिरकार सांड बेदम होकर क्या पड़ा, गिर पड़ा। इसी प्रकार दोनों ने गहरी दोस्ती का परिचय देते हुए सांड को क्या किया, पराजित कर दिया। पांचवी घटना क्या थी कि मोती मटर के खेत में मटर खाते खाते पकड़ा गया। हीरा उसे अकेला विपत्ति में देखकर वापस आ गया। वह भी मोती के साथ पकड़ा गया और दोनों ने साथ में मिलकर उस मालिक की मार को सहा। अंतिम घटना क्या थी, कांजी ओस में जब हीरा ने दीवार तोड़ डाली, उसे रस्सियों से बांध दिया गया। इस पर मोती ने उसका साथ दिया। पहले तो उसने बाड़े की दीवार तोड़कर हीरा का अधूरा काम पूरा किया, फिर उसका साथ देने के लिए वह भी उसी रस्सी के साथ बंद किया। तो इस प्रकार ये लगभग पाँच से छह घटनाएं इस अध्याय में ऐसी थी जिनसे हमें यह पता चलता है कि हीरा और मोती के बीच में काफी गहरी दोस्ती थी। अगला प्रश्न है, लेकिन औरत जात पर सिंह चलाना मना है, यह भूल जाते हो। हीरा के इस कथन के माध्यम से स्त्री के प्रति प्रेमचंद के दृष्टिकोण को स्पष्ट कीजिए। यानी ये जो कथन लिखा गया है इसमें प्रेमचंद ने स्त्रियों के प्रति किस दृष्टिकोण को व्यक्त किया है वो हमें बताना है। तो लेकिन औरत जात पर सिंह चलाना मना है, हीरा के इस कथन के माध्यम से पता चलता है कि जो प्रेमचंद है वो नारी जाति का अत्यधिक क्या करते थे, सम्मान किया करते थे। नारी विभिन्न रिश्ते बनाकर समाज में अपनी भूमिका का निर्वहन करती है। प्रेमचंद के अनुसार वह त्याग, दया, ममता, सहनशीलता का जीता जागता क्या है, उदाहरण है। विपरीत परिस्थितियों में भी यदि नारी क्रोध जैसे भाव आ भी जाते हैं तो उससे उसकी गरिमा कम नहीं हो जाती और न ही उसके सम्मान में कमी आ जाती है। यानी ऐसी स्थिति में भी वो अपनी लाज, सम्मान, गरिमा और महिमा को नहीं भूलती। लेखक महिलाओं के प्रति प्रति अत्यधिक सम्मान रखता है। उससे यह भी कहना चाहा है कि जब भी पशु नारी जाति का अपमान करते हैं तो मनुष्य को नारी जाति का सम्मान हर स्थिति में भी करना चाहिए। ठीक है, इस प्रकार प्रेमचंद ने नारी जाति के प्रति अपने सकारात्मक दृष्टिकोण को व्यक्त किया है। अगला प्रश्न है, किसान जीवन वाले समाज में पशु और मनुष्य के आपसी संबंधों को कहानी में किस तरह व्यक्त किया गया है? यानी इस अध्याय में मानव और पशु के बीच जो आपसी संबंध है उसको किन बातों के जरिए व्यक्त किया गया है? तो किसान जीवन में पशुओं और मनुष्यों के आपसी संबंध बहुत ही गहरे और आत्मीय रहे हैं। हम जानते होंगे कि हमेशा से ही जब से मानव जाति का विकास हुआ है, मानव पशुओं पर ही आश्रित रहा है और मनुष्य और पशु आपस में एक दूसरे के गहरे मित्र रहे हैं। किसान पशुओं को घर के सदस्य की भांति प्रेम करते रहे हैं और पशु अपने स्वामी के लिए जी जान देने को तैयार रहे हैं।
जूरी, हीरा और मोती को बच्चों की तरह स्नेह करता था, तभी तो उनके उनके सुंदर सुंदर नाम रखे थे, हीरा और मोती। वह उन्हें अपनी आंखों से दूर नहीं करना चाहता था। जब हीरा मोती उसके ससुराल से लौटकर वापस उसके थाने पर आ खड़े हुए तो उसका हृदय क्या हो गया? आनंद से भर गया। गांव भर के बच्चों ने भी बैलों की स्वामी भक्ति देखकर उनका अभिनंदन किया। इसे पता चलता है कि किसान अपने पशुओं से मानवीय व्यवहार करते हैं। इस प्रकार किसान और पशुओं के बीच प्राचीन काल से ही अच्छा संबंध रहा है और वे दोनों एक दूसरे के अच्छे साथी भी रहे हैं। अगला प्रश्न है, इंसान तो हो ही गया, नौ दस प्राणियों की जान बच गई, वे सब तो आशीर्वाद देंगे। मोती के इस कथन के आलोक में इसकी विशेषता बताइए। जो मोती ने यह कथन कहा था, इस कथन के आलोक में कौन सी विशेषता प्रकट होती है, उस विशेषता को हमें बताना है। तो इतना तो हो ही गया, नौ दस प्राणियों की जान बच गई, वे सब तो आशीर्वाद देंगे। मोती के इस कथन से पता चलता है कि वह परोपकारी स्वभाव वाला प्राणी है। परोपकार की ऐसी भावना वह मन में ही नहीं रखता, बल्कि व्यवहारिक रूप में भी दर्शाता है। वह बाड़े की कच्ची दीवार को तोड़कर नौ दस प्राणियों को भगाता है ताकि उनकी जान क्या हो जाए, बच जाए। मोती सच्चा मित्र भी है। वह कांजी ओस में हीरा को अकेला छोड़कर नहीं जाता। साथ ही वह आशावादी भी है। उसे विश्वास है कि उस ईश्वर उनकी जान अवश्य बचाएंगे। इस प्रकार ये सारे स्वभाव हीरा के अंदर झलकते हैं। उसका परोपकारी स्वभाव, उसका व्यवहारिक रूप, उसका सच्चे मित्र का गुण और आशावादी, ये सारी विशेषताएं हीरा के अंदर मौजूद थी। अगला प्रश्न है, आशय स्पष्ट कीजिए। अवश्य ही उसमें ऐसी कोई गुप्त शक्ति थी जिससे जीवों में श्रेष्ठता का दावा करने वाला मनुष्य वंचित है। इसका हमें आशय बताना है। और दूसरा कथन है, उस एक रोटी से उसकी भूख तो क्या शांत होती, पर दोनों के हृदय को मानो भोजन मिल गया। चलिए हम पहले कथन का आशय स्पष्ट करते हैं कि हीरा और मोती बिना कोई वचन कहे एक दूसरे के मन की बात समझ जाते थे। वे प्राय एक दूसरे से स्नेह की बातें सोचते थे। यद्यपि मनुष्य स्वयं को सब प्राणियों से श्रेष्ठ समझता है, किंतु उसमें भी यह शक्ति नहीं होती जो किसमें पाई जाती है, दो पशुओं के अंदर पाई जाती है, जैसी शक्ति हीरा और मोती के अंदर पाई जाती थी। वो दोनों एक दूसरे के मन की बातों को अच्छे से समझ सकते थे। दूसरा कथन है कि उस एक रोटी से उनकी भूख तो क्या शांत होती, पर दोनों के हृदय को मानो भोजन मिल गया। तो जब हीरा और मोती गया के घर बंधे हुए थे तो गया ने उनके साथ कैसा व्यवहार किया, अपमानपूर्ण व्यवहार किया, इसलिए वे शुद्ध थे। पर तभी एक नन्ही लड़की ने आकर उन्हें क्या दी, एक रोटी दे दी। उस रोटी से उनका पेट तो नहीं भर सकता था, परंतु उन उसे पाकर उनका हृदय क्या हो गया, जरूर तप्त हो गया। उन्होंने बालिका के प्रेम का अनुभव कर लिया और दोनों क्या हो गए, प्रसन्न हो उठे। ठीक है, अगला प्रश्न है, गया ने हीरा मोती को दोनों बार सूखा भूसा खाने के लिए दिया क्योंकि गया पराये बैलों पर अधिक खर्च नहीं करना चाहता था। गरीबी के कारण खली आदि खरीदना उसके बस की बात नहीं थी। वह हीरा मोती के व्यवहार से दुखी था, उसे खली आदि सामग्री की जानकारी नहीं थी। तो इसका आंसर था कि वह हीरा मोती के व्यवहार से क्या था, दुखी था। इसी कारण उसने हीरा मोती को दोनों बार खाने के लिए क्या दिया, सूखा भूसा प्रदान किया। तो इस प्रकार ये आपके जो प्रश्न थे वो पूरे हो गए। आगे कुछ प्रश्न रचना और अभिव्यक्ति से संबंधित दिए गए हैं। उसका पहला प्रश्न है, हीरा और मोती ने शोषण के खिलाफ आवाज उठाई, लेकिन उनके लिए प्रताड़ना भी सही। हीरा मोती की इस प्रतिक्रिया पर तर्क सहित अपने विचार प्रकट करें। तो हीरा और मोती आप सब जानते होंगे क्या थे, शोषण के विरुद्ध थे। वे हर शोषण के विरुद्ध आवाज उठाते रहे हैं। उन्होंने जूरी के साले गया का भरपूर विरोध किया तो सूखी रोटियां भी खाई और डंडे भी खाए। फिर कांजी होश में उन्होंने अन्याय का विरोध किया तो क्या पड़े, बंधन में भी पड़े और भूख भी सहनी पड़ी। तो इस विषय में जो हमारी प्रतिक्रिया वो क्या है कि इस कथन में हमारा जो विचार है कि हीरा और मोती का यह कदम क्या था, बिल्कुल ठीक था। यदि वे किसी भी प्रकार की प्रतिक्रिया ना करते तो उनका खूब आगे भी शोषण होता रहता। उन्हें गिड़गिड़ाकर मन मानकर अपने मालिक की गुलामी नहीं करनी पड़ती। वे अपने दर्द को व्यक्त भी नहीं कर पाते, परंतु अपना विद्रोह प्रकट करके उन्होंने मालिक को सावधान कर दिया कि वो उनका और अधिक शोषण सहन नहीं कर सकते। मार खाने के बदले उन्होंने मालिक के मन में भय तो उत्पन्न कर ही दिया। इस प्रकार हमारे विचार से जो हीरा और मोती की प्रतिक्रिया थी वो बिल्कुल ही उचित थी। अगला प्रश्न देखें, क्या आपको लगता है कि यह कहानी यह कहानी आज़ादी की लड़ाई की ओर संकेत भी करती है? तो निश्चित रूप से हम कहेंगे कि हाँ, हीरा और मोती ने अपनी परतंत्रा से परतंत्रता से मुक्ति पाने के लिए जिस तरह से नाना प्रकार की कठिनाइयां सही और मृत्यु के करीब जाकर भी बच निकले, वे अंततः अपने घर वापस आ गए। इससे यही संकेत मिलता है कि हीरा मोती गया के घर से पहली बार रस्सी तुड़ाकर आ जाते हैं। वे दोबारा गया के घर जाते हैं तो उन्हें अपमानित किया जाता है और प्रताड़ित भी किया जाता है और साथ ही साथ भूख भी सहनी पड़ती है। वहां से भागने पर उन्हें सांड रूपी मुसीबत का सामना करना पड़ता है और अंत में कांजी ओस में बंद होना पड़ता है तथा कसाई के हाथों बिकना और उसके उपरांत भी बचकर जूरी के पास आ जाना आदि आज़ादी की लड़ाई की ओर संकेत करते हैं। यानी इस अध्याय में जो ये हीरा और मोती के द्वारा जो घटनाएं की गई है, इन घटनाओं से ये पता चलता है कि निश्चित रूप से हीरा और मोती के अंदर जिस तरह आज़ादी के प्रति ललक थी, ठीक उसी तरह मानव को भी अपनी आज़ादी के प्रति क्या होनी चाहिए, ललक होनी चाहिए।
अगला प्रश्न है वो भाषा अध्ययन से संबंधित है। बस इतना ही काफी है, फिर भी मैं जोर लगाता हूँ। यहाँ पर ही भी वाक्य, ही और भी वाक्य में किसी बात पर जोर देने का काम करते हैं। ऐसे शब्दों को निपात शब्द कहते हैं। कहानी में से पांच ऐसे वाक्य छांटिए जिनमें निपात का प्रयोग हुआ हो। यानी यहाँ पर जो ही और भी शब्द दिए हुए हैं वो वाक्य में किसी शब्द पर जोर डालने के लिए प्रयुक्त हो रहे हैं। ऐसे शब्दों को निपात कहते हैं। हमें टोटल पांच पांच वाक्य और लिखने हैं। तो सबसे पहले हम ही से बात करते हैं कि दोनों साथ साथ उठते, सात नांद में मुंह डालते और रथ में ही बैठते थे। एक ही विजय ने उन्हें संसार की सभ्य जातियों में गण्य बना दिया। ज्यादा से ज्यादा मेरी ही गर्दन पर रहे, यही उनका आधार था और कभी-कभी उसे क्रोध भी आ ही जाता था। तो यहाँ पर देखो जो ये ही है, यहाँ पर ही है, यहाँ पर भी ही है और यहाँ पर यही है। तो यहाँ पर जो ये शब्द यूज हुआ है वो इन वाक्यों में जोर देने के लिए यूज हुआ है, अतः ये निपात शब्द है। आगे हम भी के अगर उदाहरणों की बात करें तो कभी-कभी उसे भी क्रोध आ जाता है, उसके चेहरे पर असंतोष की छाया भी न दिखाई देती। गधे का एक छोटा भाई और भी है, एक मुंह हटाता तो दूसरा भी हटा देता था। कभी-कभी अड़ियल बेड भी, अड़ियल बैल भी देखने में आता था। तो यहाँ पर जो भी शब्द यूज हुआ है वो भी इन वाक्यों में जोर देने के लिए प्रयुक्त हुआ है, अतः ये भी कैसा शब्द है, ये भी एक प्रकार का निपात शब्द है। अगला प्रश्न है, रचना के आधार पर वाक्य भेद बताइए और उपवाक्य छांट कर उनके भेद भी लिखिए। तो यहाँ पर टोटल पांच प्रश्न दिए गए हैं जिसमें हमें वाक्य भेद बताना है और उपवाक्य छांटने हैं। तो देखिए पहला, दीवार का गिरना था ही कि अधमरे से पड़े हुए सभी जानवर छेत उठे। तो यहाँ पर जो वाक्य भेद है वो कैसा है, मिश्र वाक्य है। इसमें अगर हम उपवाक्यों की बात करें तो उपवाक्य है कि अधमरे से पड़े हुए सभी जानवर छेत उठे, ये उपवाक्य है। जबकि मुख्य वाक्य क्या है, दीवार का गिरना ही था। और इसमें भेद कौन सा है इस उपवाक्य में, तो वो है संज्ञा उपवाक्य। क्या है, संज्ञा उपवाक्य। दूसरा है, सहसा एक दढ़ियल आदमी जिसकी आंखें लाल थी और मुद्रा अत्यंत कठोर आया। तो इसका वाक्य भेद भी कैसा है, मिश्र वाक्य। उपवाक्य तो जिसकी आंखें लाल थी और मुद्रा अत्यंत कठोर, ये क्या है, उपवाक्य। और यहाँ पर भेद कौन सा है, तो वो विशेषण है, क्योंकि वो यहाँ पर जो ये उपवाक्य है ये इसकी क्या बता रहा है, ये इसकी विशेषता बता रहा है कि वो दढ़ियल आदमी कैसा था। अगला है इसी का तीसरा, हीरा ने कहा, गया के घर से नाहक भागे। ठीक है, तो यहाँ पर जो वाक्य भेद है वो भी मिश्र वाक्य है। उपवाक्य क्या है कि गया के घर से नाहक भागे, और इसमें भेद कौन सा है तो संज्ञा उपवाक्य। अगला है मैं बेचूंगा तो बिकेंगे, तो यहाँ पर भी वाक्य भेद कैसा है, मिश्र वाक्य। उपवाक्य क्या है तो बिकेंगे, और भेद कौन सा है उपवाक्य का, तो क्रिया विशेषण। ये बेचने की क्या बता रहा है, ये बेचने की विशेषता बता रहा है, इसलिए ये कैसा है, क्रिया विशेषण उपवाक्य है, क्योंकि ये क्रिया की विशेषता बता रहा है। और अगला है अगर वह मुझे पकड़ता तो मैं बेमारे न छोड़ता, तो ये भी वाक्य कैसा है, उपवाक्य है। इसमें उपवाक्य क्या है, तो मैं बेमारे न छोड़ता, और इसका भेद क्या है, तो ये क्रिया विशेषण उपवाक्य है, क्योंकि ये क्रिया विशेषण क्रिया की क्या बता रहा है, विशेषता बता रहा है। तो इस प्रकार हमने, सॉरी एक और प्रश्न है, कहानी में जगह जगह मुहावरों का उपयोग हुआ है, कोई पांच मुहावरे छाटिए और उनका वाक्यों में प्रयोग कीजिए। तो देखिए पहला मुहावरा कौन सा है, जी तोड़ काम करना। तो इसका वाक्य प्रयोग हो जाएगा कि जो भारतीय श्रमिक है वो जी तोड़कर काम करते हैं। दूसरा मुहावरा है गम खा जाना। तो इसका वाक्य प्रयोग होगा कि भारत के मजदूर इतने स्वाभिमानी है कि वे गम खा जाते हैं, हाय तौबा नहीं मचाते। तीसरा है ईंट का जवाब पत्थर से देना, मतलब वाक्य प्रयोग यह दुनिया उसी को सलाम देती है या सम्मान देती है जो ईंट का जवाब पत्थर से देना जानते हैं। अगला दांतों पसीना आना, यानी क्रिकेट के मैदान से कुत्ते को बाहर खदेड़ने में मालिक को दांतों पसीना आ गया। और अगला है कसर उठाना, यानी मालिक के कहने पर हम हर काम कर देते हैं, किसी भी प्रकार की कोई कसर नहीं उठा सकते। तो ये टोटल पांच मुहावरे हैं जो इस चैप्टर के अंदर प्रयुक्त हुए हैं और इनका हमने वाक्य प्रयोग भी देख लिया। तो इस प्रकार हमने इस अध्याय के सभी प्रश्न उत्तर को अच्छे से समझ लिया है। तो उम्मीद करता हूँ ये क्लास आपको समझ में आई होगी, साथ ही आपको सभी प्रश्न अच्छे से समझ में आए होंगे। तो क्लास देखने के लिए आप सभी को धन्यवाद। अगर आपको क्लास पसंद आई है तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।